Technological advancement on business communication network. आपने देखा होगा कि पहले जब कम्युनिकेशन करना था, यानी कि सपोज़ कि आपके फैमिली मेम्बर से कोई बाहर जाके किसी दूसरे सिटी में या फिर स्टेट में या फिर दूसरे कंट्री में जाकर जो है वो अपना कोई बिजनेस कर रहे हो, अपना कोई जॉब करते हो और उनसे कम्युनिकेट करना हो, तो पहले के ऑप्शन में क्या थे कि आप टेलीग्राम या फिर लेटर लिख सकते थे। उसके बाद फिर जो है इन्वेंशंस हुए, इनोवेशंस हुए और जो है टेलीफोन का आविष्कार हुआ, जहां पर आप जो है टेलीफोन पे कॉल करके एक दूसरे से डायरेक्टली लाइव बात कर सकते थे, कम्युनिकेट कर सकते थे। फिर इसमें भी जो है फर्दर जो है इनोवेशंस हुए और जो है टू जी मोबाइल्स लॉन्च हुए थे। आपने देखा होगा इस टाइप के जो मोबाइल थे, टू जी मोबाइल थे, जहाँ पर आप जो है कॉल करके बातचीत कर सकते थे और साथ ही साथ आप SMS भी भेज सकते थे, यानी कि टेक्स्ट मैसेज भी भेज सकते थे। उसके बाद फर्दर जो है वहाँ पर डेवलपमेंट हुए, इनोवेशंस हुआ और आपने थ्री जी मोबाइल्स देखा होगा। तो थ्री जी मोबाइल्स में क्या था कि आप एम एम एस वगैरह भी भेज सकते थे, यानी कि SMS आप जो है इंटरनेट ब्राउज कर सकते थे, स्पीड कम रहती थी उस वक्त, और एम एम एस भी भेज सकते थे, यानी कि कम्युनिकेशन करने के और भी ज़्यादा मेथड्स वहाँ पर आपके पास सामने आए। उसके बाद फिर फर्दर एडवांसमेंट हुए, टेक्नोलॉजी चेंज हुआ, इनोवेशंस हुए, फोर जी और आज के टाइम पे फाइव जी जो है आप लोग यूज़ कर रहे होंगे, कई जगहों पे फाइव जी आ चुका है और अब सिक्स जी भी, सिक्स जी पर भी काम जो है चल रहा है। तो ये जो है टेक्नोलॉजी में धीरे धीरे बहुत सारे चेंजेज हुए, टेक्नोलॉजी में बहुत सारे एडवांसमेंट हुए, बदलाव हुए हैं, अपग्रेडेशन हुआ है। तो इसकी वजह से क्या हुआ है कि बहुत सारे मेथड ऑफ कम्युनिकेशन आपको मिलने लगे हैं, यानी कि अब जो है आपके पास अगर किसी से कम्युनिकेट करना है तो सिर्फ एक मेथड नहीं है, आपके पास मल्टीपल मेथड है। आप किसी भी जरिए से आप जो है किसी से कम्युनिकेट कर सकते हो और साथ ही साथ जब चाहो तब कम्युनिकेट कर सकते हो, यानी कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन जो है ये ये जो टेक्नोलॉजी है ये अवेलेबल होती है। तो brought new method of communication, the advancement of technology ensure that the communication is quicker and the more people remain connected. यानी कि टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट होने की वजह से, टेक्नोलॉजी में चेंजेस होने की वजह से, अपग्रेडेशन होने की वजह से अब क्या हुआ है कि आप बहुत जल्दी क्विकली जो है किसी से भी कांटेक्ट कर सकते हो। पहले क्या था कि टेलीग्राम में फिर लेटर भेजते थे तो दो तीन, तीन दिन, चार दिन बाद जो है सामने वाले के पास पहुंच रहा है, क्लियर। लेकिन आज क्या है, आज आप रियल टाइम पे जो है आप कम्युनिकेट कर सकते हो और वो भी एक साथ कई लोगों के साथ कम्युनिकेट कर सकते हो। तो technology has allowed people to keep in touch no matter the distance. तो पहले क्या होता था कि जो लोग दूर होते थे उनको ज़्यादा टाइम लगता था कम्युनिकेट करने में, जो लोग नज़दीक होते थे उनको जो है एक दो दिन में चिट्ठी पहुंच जाती थी, जो बहुत दूर है उनको तीन चार दिन में चिट्ठी पहुंचती थी। लेकिन अब क्या है कि आप चाहे जिस भी डिस्टेंस पे हो आप रियल टाइम पे उनसे कम्युनिकेट कर सकते हो। तो one is able to communicate twenty four into seven into three sixty five on an interpersonal level, यानी कि आपको एक दूसरे से अगर कम्युनिकेट करना है तो 24 आवर, एक दिन में 24 आवर होते हैं, आप 24 आवर उनसे कभी भी कम्युनिकेट कर सकते हो, वीक में सातों दिन कम्युनिकेट कर सकते हो और ईयर के तीन सौ पैंसठ दिन आप जो है कम्युनिकेट कर सकते हो। क्यों? Because of technological advancement on business communication network. तो यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे कम्युनिकेशन के नेटवर्क जो हैं उनमें एडवांसमेंट हुए, जिसकी वजह से आज कम्युनिकेशन होना आसान हो चुका है। तो इस जो कम्युनिकेशन नेटवर्क है इसका खासकर कहाँ पे यूज़ हो रहा है? business communication में। यानी कि जब बिजनेस से रिलेटेड आप वहाँ पर कम्युनिकेशन करते हो तो वहाँ पर टेक्नोलॉजी में जो एडवांसमेंट में जो नई नई टेक्नोलॉजी हैं जिसका यूज़ करके आप कम्युनिकेट कर सकते हो, वहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर फ़ायदा मिलता है। तो ये जो आप पॉइंट्स देख रहे हैं ये क्या है, एक तरीके से आप देखा जाए तो ये क्या है, इंपॉर्टेंस है, फ़ायदे हैं business communication में जो डेवलपमेंट हुए टेक्नोलॉजी में उसके फ़ायदे हैं, बेनिफिट्स हैं कि आप जो है क्विकली किसी से भी कनेक्ट हो सकते हो, कितने भी डिस्टेंस पे हो आप उससे कनेक्ट हो सकते हो, twenty four into seven availability होती है और मल्टीपल प्लेटफॉर्म है जिसके द्वारा आप कम्युनिकेट कर सकते हो। अब बात कर लें कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस में कौन कौन सी कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ हैं जो कि यूज़ होती हैं। तो सबसे पहले आता है Intranet. Intranet में क्या होता है कि सपोज एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं या फिर अलग अलग लोकेशन पे अलग अलग सिटी में उसके जो है अलग अलग ब्रांचेज हैं। अब हर ब्रांचेज में अगर उनको जो है कम्युनिकेट करना हो, कोई एक नोटिस देनी है, तो अब या तो क्या करेंगे, वो नोटिस जो है हेड ऑफिस से आता है और अलग अलग सिटी में लोगों को भेजा जाएगा, जाओ कि आप उस सिटी में, दूसरा दूसरे सिटी में, तीसरा तीसरे सिटी में जाए, नोटिस पहुँचाए। तो यहाँ पे क्या होता है कि एक तो जो कॉस्ट है, ट्रैवलिंग कॉस्ट है वो आएगी, फिजिकल एफर्ट लगेगा, प्लस नोटिस जो है वो तुरंत के तुरंत नहीं पहुँचेगी, यानी कि यहाँ हेड ऑफिस से जो ब्रांचेज हैं वहाँ पर जाने में टाइम लगेगा। तो इससे क्या होगा कि रियल टाइम कम्युनिकेशन नहीं होता है। तो Internet में क्या होता है कि Internet एक लोकल नेटवर्क है, एक प्राइवेट नेटवर्क है, यानी कि वहाँ पर क्या होता है कि जो डिफरेंट ब्रांचेज हैं उनको जो है एक सर्वर से कनेक्ट कर दिया जाता है, एक नेटवर्क से कनेक्ट कर दिया जाता है। अब जो भी नोटिस जो है हेड ऑफिस को देना होगा अपने अपने अलग अलग ब्रांचेस को, वो क्या करेगी, वो उस सर्वर पे अपलोड कर देगी, उस सर्वर पे अपलोड कर देगी। फिर उस सर्वर से जो भी अलग अलग ब्रांचेस कनेक्टेड है वो वहाँ से उस नोटिस को डाउनलोड करके अपना जो है उस नोटिस को पा सकते हैं तुरंत। तो यहाँ पर क्या है, रियल टाइम एक्सचेंज हो रहा है इन्फॉर्मेशन का, क्लियर। तो नोटिस जो है क्या हुआ, सर्वर पे डाला, सर्वर से जितने भी लोग कनेक्ट थे अलग अलग ब्रांचेस के, उन्होंने डाउनलोड किया, उनका जो है काम वहाँ पर हो गया, नोटिस तुरंत जो है कम्युनिकेट हो गई। तो Internet क्या हो गया, an intranet is a private network that only users within an organization can access. तो ये Internet क्या है, प्राइवेट नेटवर्क होता है, क्लियर। ऑर्गेनाइजेशन का खुद का नेटवर्क जो होता है वो प्राइवेट नेटवर्क है। जैसे आप अपना देखेंगे, आप अपने घर पे हैं तो आपने लैपटॉप में अपना मोबाइल कनेक्ट कर लिया, अपना प्रिंटर कनेक्ट कर लिया, तो ये क्या हो गया, ये आपका अपना नेटवर्क हो गया। उस लैपटॉप को, उस मोबाइल को, उस जो आपने प्रिंटर कनेक्ट किया उसको सिर्फ आप यूज़ कर सकते हैं, कोई थर्ड पर्सन बाहर का यूज़ नहीं कर सकता है। तो वो आपका नेटवर्क हो गया, दैट इज़ प्राइवेट नेटवर्क. तो उसी को Internet कहा गया है। तो ऑर्गेनाइजेशन में भी क्या होता है, आप देखते होंगे कि बैंक का सॉफ्टवेयर, बैंक का अपना अलग ही सॉफ्टवेयर होता है, उनका अलग ही डेटाबेस होता है, आप उसको एक्सेस नहीं कर सकते, तो उनका खुद का Internet हो गया। उस बैंक से जितने भी लोग कनेक्टेड होंगे सब उस सबके पास वो नेटवर्क होगा, सबके पास वो एक्सेस करने का अथॉरिटी होता है। तो उस बैंक के सॉफ्टवेयर को सिर्फ बैंक के एम्प्लॉयज़ ही एक्सेस कर सकते हैं। तो उस टाइप के सॉफ्टवेयर को, उस टाइप के नेटवर्क को हम क्या कहते हैं, Intranet कहते हैं। An intranet is a private network. तो an intranet is usually set up for a specific purpose such as sharing information और files within an organisation. तो बैंक वालों का अपना खुद का नेटवर्क है, ऑर्गेनाइजेशन में अपना खुद का नेटवर्क होता है। तो वो लोग क्यों बनाते हैं अपना नेटवर्क, जिससे कि वो जो उनके यहाँ पर जो भी कम्युनिकेशन होने हैं, उनके यहाँ पर जो भी फाइल्स एक्सचेंज होनी है या फिर नोटिस एक्सचेंज होने हैं, वो आसानी से हो सके। तो ये क्या करते हैं, ये अपने पर्पज़ को सॉल्व करने के लिए नेटवर्क को क्रिएट करते हैं, उस नेटवर्क को हम Intranet कहते हैं। Not accessible to people outside the organisation. तो ये जो Internet होता है, इसमें जो भी इंफॉर्मेशन होगी, जो भी नोटिस फाइल्स होंगे, वो बाहर के लोग एक्सेस नहीं कर पाएंगे। जिस तरीके से हम हैं, हम लोग क्या करते हैं, गूगल पे जाते हैं, गूगल पे सर्च करते हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम एक्सेस कर लेते हैं। तो उस तरीके से Internet नहीं होता। Internet पे जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो सिर्फ जो ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉयज़ होंगे या फिर जिसका खुद का नेटवर्क होगा वही लोग एक्सेस कर सकते हैं। वहीं पर ऐसा नेटवर्क जिसको कोई भी एक्सेस कर सकता है, ऐसा नेटवर्क जिसको कोई भी एक्सेस कर सकता है, उसको हम क्या कहते हैं, Internet कहते हैं। तो Internet, इसको हम सिंपली नेट भी कहते हैं। तो is a world wide system of computer network, a network of networks in which users at any one computer can, if they have permission, get information from any other computer. तो यानी कि आप अपने घर पर बैठे अपना सिस्टम का यूज़ करके किसी दूसरे सिस्टम पे कोई भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है उसको आप एक्सेस कर सकते हैं। तो उसको हम क्या कहते हैं, Internet कहते हैं। तो ऐसा नेटवर्क जिसको ओवरऑल पूरे होल वर्ल्ड में कोई भी उसको एक्सेस कर सकता है, कहीं से बैठ के भी एक्सेस कर सकता है, तो उसको हम Internet कहते हैं। तो ये क्या है, नेटवर्क ऑफ नेटवर्क है, यानी कि बहुत सारे नेटवर्क जो है ओवरऑल वर्ल्ड में जो है अलग अलग नेटवर्क्स हैं, उन सबको जो है कनेक्ट कर दिया जाए तो वो Internet बन जाता है। क्लियर। तो the internet is a public network that anyone can access. यहाँ पे क्या है, आप नेटवर्क कनेक्ट करिए, आप जो है किसी का भी इंफॉर्मेशन, कोई भी इंफॉर्मेशन जो है एक्सेस कर सकते हैं। तो उसको हम पब्लिक नेटवर्क कहते हैं। वो इन्फॉर्मेशन जो पब्लिकली अवेलेबल हो कोई भी एक्सेस कर सकता है Internet. वो इन्फॉर्मेशन जो आ, किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए अवेलेबल हो या फिर प्राइवेट नेटवर्क पे अवेलेबल हो, वो Intranet. क्लियर। तो the internet is a global network of computers that allows anyone to access it, also called as network of network. Clear. तो Intranet और Internet में इतना सा डिफरेंस है। Internet खुद का प्राइवेट नेटवर्क होता है, Internet पब्लिक नेटवर्क होता है। हम लोग जो यूज़ करते हैं उसको Internet कहते हैं, क्योंकि आप कोई भी इंफॉर्मेशन आप एक्सेस कर सकते हो जो कि पब्लिकली अवेलेबल है। लेकिन अगर आपसे कहें कि आप बैंक की कोई इन्फॉर्मेशन निकाल लो तो आप निकाल पाओगे? नहीं निकाल पाओगे। क्यों? क्योंकि वो प्राइवेट नेटवर्क पे है, यानी कि वो Internet पे है। अब जो नेक्स्ट टेक्नोलॉजी है जो कि बिजनेस में यूज होता है कम्युनिकेशन के लिए, that is e mails. Email को हम इलेक्ट्रॉनिक मेल भी कहते हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक मेल क्या हो गया, a method of transmitting and receiving message using electronic devices. आप सभी लोग यूट्यूब यूज़ करें तो यूट्यूब को लॉगिन करने के लिए आपके पास एक जीमेल आईडी जरूर होगी। तो वो जीमेल आईडी के जरिए आप क्या करते हैं, आप जो है किसी को भी वीडियो शेयर कर सकते हैं, किसी को फाइल शेयर कर सकते हैं, किसी को टेक्स्ट मैसेज जो है टाइप करके उसको शेयर कर सकते हैं। तो ये क्या है, ईमेल भी क्या है, business communication में यूज होता है। आपको किसी जॉब के लिए अप्लाई करना है तो आपने ईमेल टाइप किया, वहाँ पे अपनी सीवी अटैच किया, फिर सीवी का पूरा वहाँ पे आपने टाइप कर दिया, आप अपना रिज्यूमे, अपना सीवी, कुछ भी आप जो है डेटा वहाँ पर शेयर कर सकते हैं। किसके जरिए, ईमेल के जरिए। क्लियर। तो ये भी क्या है, business communication में ये टेक्नोलॉजी यूज़ होती है। तो a method of transmitting and receiving message using electronic device. तो it uses electronic device to deliver message. तो यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यानी कि कंप्यूटर सिस्टम का या फिर मोबाइल का यूज़ करके जो है आप अपने मैसेज को डिलीवर करते हो किसी दूसरे पर्सन को। A computer based application for the exchange of message between user. तो इलेक्ट्रॉनिक मेल क्या है, ईमेल क्या है, एक कंप्यूटर बेस्ड एप्लीकेशन है जहाँ पर आप अपने मैसेज को दूसरे यूजर से एक्सचेंज करते हो इसका यूज़ करके। क्लियर। तो इलेक्ट्रॉनिक मेल, यहाँ पर आप वीडियो शेयर करना है, आप जो है ऑडियो शेयर करना चाहते हो या फिर कोई फाइल शेयर करना चाहते हो या फिर सिर्फ टेक्स्ट मैसेज शेयर करना चाहते हो तो आप ईमेल का यूज़ करके यहाँ पर शेयर कर सकते हो। कंडीशन ये है कि आपके पास भी ईमेल आईडी होनी चाहिए और सामने वाले पर्सन के पास, जिसके पास आप कम्युनिकेशन जिससे करना चाहते हो उसके पास भी ईमेल आईडी होनी चाहिए, तभी आप जो है यहाँ पर कम्युनिकेट कर पाएंगे। वहीं पर पहले हम लोग क्या यूज़ करते थे, SMS. मोबाइल से हम भेजते थे ना, जो टू जी के टाइम पे हम खासकर इसका यूज़ ज़्यादा करते थे SMS भेजने के लिए। SMS यानी कि शॉर्ट मैसेज सर्विस। तो ये क्या है, एक टेक्स्ट मैसेजिंग सर्विस थी। तो टू जी वाले मोबाइल में हम लोग क्या करते थे कि कोई मैसेज भेजना है तो एक सौ साठ वर्ड की लिमिट होती थी, टाइप करते थे मैसेज को, वो सामने वाले पर्सन के मोबाइल नंबर पर भेज देते थे। तो SMS भी क्या है, आज के टाइम में भी SMS यूज़ होता है। क्लियर। आपके पास जितने भी मैसेज आते होंगे, प्रमोशन मैसेज आ रहे होंगे या फिर जो बैंक से मैसेज आते हैं तो SMS के फॉर्म में आते हैं। वहीं पर SMS के बाद जो टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट हुई थी, वहाँ पे जब थ्री जी आया था, फोर जी आया था, तो एम एम एस आ गया था। एम एम एस में क्या था कि यहाँ पे टेक्स्ट मैसेज के साथ साथ आप ऑडियो, वीडियो या फिर फोटो भी शेयर कर सकते थे। तो एम एम एस मतलब क्या होता है, मल्टीमीडिया मैसेजिंग सर्विस। मल्टीमीडिया यानी कि डिफरेंट डिफरेंट मीडिया का फॉर्मेट। आप टेक्स्ट भेजना चाहो, आप वीडियो भेजना चाहो, आप फोटो भेजना चाहो, आप ऑडियो भेजना चाहो, तो आप एम एम एस के जरिए भेज सकते थे। SMS में क्या था कि सिर्फ टेक्स्ट मैसेज भेज सकते थे। क्लियर। SMS और एम एम एस जो है आप खासकर मोबाइल का यूज़, मोबाइल डिवाइस का यूज़ करके भेज सकते थे। वहीं पे इलेक्ट्रॉनिक मेल क्या है, आप चाहे मोबाइल का यूज़ करके भेजिए, चाहे आप कंप्यूटर सिस्टम का यूज़ करके भेज सकते हैं। वहीं पे जो नेक्स्ट टेक्नोलॉजी है that is teleconferencing. Teleconferencing नाम से क्लियर है कि कॉन्फ्रेंस वाया टेलीफोन। जब दो या दो से अधिक लोग एक दूसरे से बात करते हैं, एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं यूजिंग टेलीफोन, तो उसको हम teleconferencing कहते हैं। तो a telephone call involving multiple participants, जब एक टेलीफोन कॉल पे बहुत सारे पार्टिसिपेंट बैठते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, बातचीत करते हैं, इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, तो वो चीज़ teleconferencing कहलाती है। A live audio meeting with two or more participants, ये क्या हो गया, एक लाइव ऑडियो मीटिंग होता है। यहाँ पर वीडियो नहीं होता, teleconferencing में वीडियो नहीं होता, यहाँ पर क्या होता है, ऑडियो होता है, वो भी लाइव होता है, यानी कि रियल टाइम पे लोग आपस में कम्युनिकेट कर रहे होते हैं, अपनी इंफॉर्मेशन business communication कर रहे होते हैं between the participants. Remote team in an organisation can collaborate and communicate Even when geographically disperse. तो teleconferencing का बेनिफिट क्या है कि इसके जरिए जो है अलग अलग लोकेशन पे, अलग अलग सिटी में, अलग अलग स्टेट में जो लोग बैठे हैं वो आपस में रियल टाइम पे जो है लाइव ऑडियो के जरिए अपना कम्युनिकेशन कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं एक दूसरे से, कहीं पर भी किसी वक्त भी कर सकते हैं। वहीं पे नेक्स्ट है video conferencing. Video conferencing ये खासकर आपने देखा होगा कि कोविड के टाइम पे बहुत सारा यूज हुआ। आप ऑनलाइन क्लास करते थे तो वहाँ पर क्या होता था कि जूम का जो है आप यूज़ कर रहे हो, गूगल मीट का यूज़ कर रहे हो, तो वहाँ पर क्या है कि आपको वीडियो भी दिखाई देता है और ऑडियो भी सुनाई देता है। तो video conferencing मतलब क्या हो गया कि conference via visual audio visual connection. तो यहाँ पर क्या है कि आप जो है दो या दो से अधिक लोग जब कम्युनिकेशन करते हैं ऑडियो विजुअल का मेथड यूज़ करके, यानी कि वहाँ पर उनको वीडियो भी दिखाई देगा और ऑडियो भी सुनाई देगा, तो उसको हम video conferencing कहते हैं। तो a video call involving multiple participants, तो ऐसा कोई वीडियो कॉल जहाँ पर मल्टीपल पार्टिसिपेंट होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं और कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं, तो वो चीज़ video conferencing कहलाती है, जैसे कि जूम और गूगल मीट हो गया। तो a live audio video meeting with two or more participant, तो वो video conferencing होगी। A face to face meeting between parties over the internet, तो जब फेस टू फेस मीटिंग होती है पार्टीज़ की, जो भी पार्टिसिपेंट होते हैं उनकी Internet पे, तो उसको हम video conferencing कहते हैं। भाई Internet पे आप वीडियो कॉन्फ्रेंस, Internet पे फेस टू फेस कैसे मिलोगे? किसी एप्लीकेशन का यूज़ करके, जूम हो गया, गूगल मीट हो गया, एप्लीकेशन है, इन एप्लीकेशन का यूज़ करके जो है आप फेस टू फेस कम्युनिकेशन कर सकते हो, तो वो चीज़ video conferencing कहलाती है। और सेम बेनिफिट यहाँ पे भी होगा कि जियोग्राफिकली डिस्पर्स कितने भी पार्टिसिपेंट आपके अलग अलग लोकेशन पे अवेलेबल हैं, वो रियल टाइम पे फेस टू फेस कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो ये जो है डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ हैं जो कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन द्वारा कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है। Intranet हो गया जहाँ पर प्राइवेट नेटवर्क क्रिएट किया जाता है और वहाँ पर जो है इंफॉर्मेशन जो है वो जो ऑर्गेनाइजेशन के लोग होते हैं वो एक्सेस कर सकते हैं। वहीं पे Internet हो गया जो कि पब्लिकली अवेलेबल होती है, कोई भी कहीं से भी एक्सेस कर सकता है। SMS हो गया, एमएमएस हो गया, e mails हो गए और teleconferencing एंड video conferencing हो गया, जिसके जरिए मीटिंग करके वो आपस में इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, वो भी रियल टाइम कर सकते हैं। Wish you all the best, keep watching.